Hello everyone, welcome to our YouTube channel FeciTeci. आज की वीडियो में आप जानेंगे कि ईंट लाल रंग की ही क्यों होती है और कुछ रोचक तथ्य। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और जानें इस प्रश्न का उत्तर और कुछ रोचक तथ्य। फैक्ट नंबर फाइव, दुनिया के सबसे अमीर लोगों में शुमार बिल गेट्स सामाजिक मुद्दों के लिए काम करने के लिए भी जाने जाते हैं। एक बार मलेरिया पर टेड टॉक्स में बात करने के दौरान उन्होंने कुछ ऐसा किया कि सभी आश्चर्य में पड़ गए। उन्होंने मच्छर से भरा एक जार लिया और उसे ऑडियंस में ये कहते हुए छोड़ दिया कि कोई वजह नहीं कि केवल गरीब लोगों को ही मलेरिया का सामना करना पड़े। फैक्ट नंबर फोर, प्याज काटते वक्त आंखों से आंसू आना आम बात है, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि अगर प्याज काटते वक्त च्युइंगम चबाई जाए तो आंखों से आंसू नहीं निकलते? ऐसा उस गंध के डिफ्यूज़ हो जाने की वजह से होता है, उसकी वजह से आंसू निकलते हैं। च्युइंगम खाते वक्त हम अपने मुंह से सांस लेते हैं और केमिकल्स हमारी नाक में नहीं जा पाते, इसीलिए टीयर्स ग्लैंड प्रभावित नहीं होती। फैक्ट नंबर थ्री, जर्मनी की university of Freiburg and Imperial College की रिसर्च में खुलासा हुआ है कि जिन लोगों के हाथ और पैर में छः उंगलियां होती है, वे पांच उंगलियों वालों की अपेक्षा में काम को ज़्यादा बेहतर तरीके से अंजाम देते हैं। उनका दिमाग पांच उंगली वालों से तेज गति से चलता है, साथ ही हर काम में वे बेहतर संतुलन बनाए रखते हैं। फैक्ट नंबर टू, हमारे इस ब्रह्मांड में ना जाने कितने ऐसे रहस्य हैं जिनके बारे में साधारण मनुष्य को पता ही नहीं है। क्या आप जानते हैं हमारी इस धरती से लाखों प्रकाश वर्ष की दूरी पर एक ऐसा ग्रह मौजूद है जो पूरी तरह डायमंड यानी हीरो से भरा हुआ है। इस ग्रह का नाम 55 कैनक्री ई, जिसे 30 अगस्त सन 2004 में खोजा गया था। फैक्ट नंबर वन से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, पर अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले सब्सक्राइब कर कर बेल नोटिफिकेशन ऑन करें, जिससे आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। फैक्ट नंबर वन, भवन निर्माण के लिए लाल ईंटों का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। ईंटें बहुत कठोर होती है और सदियों से इस्तेमाल की जा रही है। ईंटें इमारतों को संरचनात्मक ताकत प्रदान करती है। ईंटों को नरम मिट्टी के पेस्ट से बनाया जाता है, फिर इसी पेस्ट को एक आयताकार फ्रेम में डालकर ईंट बनाई जाती है, लेकिन अभी यह मजबूत नहीं बनी। इस समय यह आसानी से टूट सकती है क्योंकि ईंट अभी कमज़ोर है। कच्ची ईंटों को मजबूत बनाने के लिए उच्च तापमान पर भट्टी में पकाया जाता है। भट्टी में तापमान 875 से 900 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इस तरह कच्ची ईंट की रासायनिक रचना बदल जाती है, जिससे हीमेटाइट यानी आयरन ऑक्साइड बनता है, जिसकी वजह से ईंट लाल रंग की हो जाती है। मिट्टी की ईंटों का रंग इस्तेमाल होने वाले कच्चे माल की रासायनिक और खनिज सामग्री, फायरिंग तापमान और भट्टी के वातावरण से प्रभावित होता है। ईंट गुलाबी, सफ़ेद, पीले या लाल रंग की भी हो सकती है। गुलाबी उच्च लोहे के कारण होता है। तापमान बढ़ने पर यह लाल रंग अलग-अलग रंगों में बदल जाता है। यह पहले गहरा लाल, फिर बैंगनी और भूरे रंग में लगभग 1300 डिग्री सेल्सियस पर बदलता है। पीला या सफ़ेद रंग अधिक चूने की मात्रा के कारण हो सकता है।